Kachhua aur Khargosh. बड़ी ही प्यारी कहानी है बच्चों, अगर आपने पहले सुनी है फिर से मैं अम्मू, अम्मू के मुंह से एक कहानी सुनकर देखिए कितना मजा आएगा। Ammu&You channel पर आप सबका स्वागत है, जहां पर आज मैं ईसॉप कहानियों में से एक कहानी लाई हूं, Kachhua aur Khargosh. एक बार की बात है, एक जंगल में एक खरगोश रहता था। खरगोश तो बहुत तेज दौड़ सकता था और इसलिए बड़ा घमंडी हो गया था। उसे लगता था मुझसे ज्यादा तेज तो इस पूरे जंगल में क्या, पृथ्वी में कोई नहीं है। धीरे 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 उसका ये घमंड बढ़ता चला गया। एक बार उसने सोचा कि कितनी हरी हरी पत्तियां मैं खा रहा हूं, मजे से खा रहा हूं ताजी हरी पत्तियां, क्योंकि मुझसे अच्छा तो कोई है ही नहीं। खाते खाते ऐसे सोच रहा था, जब वो खुशी में झूम रहा था कि उसको पत्तियों की आवाज हुई, खड़बड़ खड़बड़। पीछे घूम के देखा, एक कछुआ धीरे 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 चला आ रहा था। कछुए को देखकर ही वो खरगोश जोरों से हंस पड़ा। ओहो, क्या चाल है तुम्हारी दोस्त, तुम तो अपने पीठ पर पता नहीं क्या लादे घूमते हो, जिसकी वजह से तुम्हारी चाल तो इतनी धीमी है। कहकर वो तो हंसी पड़ा। कछुआ कुछ नहीं बोला, लेकिन वो खरगोश वैसे ही घमंड में बोलता रहा, मेरी चाल देखी है, मेरी रफ्तार कभी देखी है? कोई भी मेरी रफ्तार की तुलना नहीं कर सकता। अब कछुआ बड़ी देर से ये सब बातें सुन रहा था, उसको नहीं अच्छा लग रहा था और वो इस खरगोश के घमंड को तोड़ना चाहिए चाह रहा था। तो उसने कहा, कोई बात नहीं खरगोश भैया, तुम्हारी चाल तो मैंने देखी नहीं है, तो चलो आज जरा अपनी चाल दिखा ही लो। मेरी चाल देखोगे? हाँ भाई, चलो मेरे साथ क्या एक रेस करोगे? कछुए ने खरगोश से कहा। अरे बाप रे, सुनते ही खरगोश तो हंसते हंसते लोटपोट हो गया। क्या मेरे साथ रेस करना चाहते हो? अरे भाई मेरी तो हंसी ही नहीं रुक रही है। अरे बाप रे, चलो तुम भी क्या याद रखोगे। और ऐसा कहकर कल मिलते हैं सुबह, और हम लोग कल रेस करेंगे।
सारे जंगल में खबर फैला दी गई थी कि भाई Khargosh aur Kachhua का रेस होने वाला है, दौड़ होने वाली है। सुबह सुबह सब जानवर इकट्ठा हो गए। कोई बोल रहा था अरे भाई ये क्या कछुए को सूझी है जो Khargosh के साथ ये दौड़ लगानी इसने की। कोई बोला अरे ये Khargosh भी ना क्या बेचारे कछुए के साथ दौड़ रहा है, तेज तो दौड़ता है, कछुआ उसके साथ थोड़ा दौड़ पाएगा। सब मजा लेने के लिए और पूरी उत्सुकता के साथ वहां पर इकट्ठा हो गए। दोनों प्रतियोगी वहां पर पहुंचे और जो लोमड़ी थी वो रेफरी था, उसने बजाई सीटी, एक दो और जैसे ही सीटी बजी Khargosh तो तुरंत छूमंतर हो गया। तेजी से भागा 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 और काफी दूर जब चला गया, बोला अरे मैं तो अब बस बहुत आगे चला गया हूं, पहुंचने ही वाला हूं, कितनी जल्दी मैं यहाँ पहुंच गया। अब तो वो मंद चाल वाला कछुआ पता नहीं घंटों लेगा, तब तक चरा, जला, जरा मैं बैठकर आराम कर लूं, सुस्ता लूं। बैठा देखा अरे बड़ी कच्ची कच्ची पत्तियां लगी हैं, वाह क्या सुंदर हरी हरी पत्तियां हैं, जरा मैं खा लूं। और वो बैठे बैठे आराम से चबाने लगा। चबाते चबाते वहीं पर उसको नींद आ गई और वो सो गया। उधर कछुआ अपनी धीमी चाल से चलते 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 बिना रुके वहां पहुंचा और जब उसने देखा कि Khargosh तो सो रहा है, उसने उसको बिल्कुल नहीं जगाया। चुपचाप अपनी उस चाल से वो चलता रहा। चलते चलते Khargosh को पीछे छोड़ते हुए आगे निकल गया और जहां पर दौड़ खत्म होने वाली थी जाकर कछुआ पहुंच गया। सारे जानवर वहां पर इंतजार कर रहे थे। इतनी तेजी से सब चिल्लाए, खुशी के मारे कछुए का स्वागत किया। उनकी तेज चीख को सुनकर Khargosh की नींद खुली और उसको एहसास हुआ कि ये क्या हो गया, दौड़ खत्म, कछुआ जीत गया। देखा कछुए के गले में मेडल लोमड़ी ने पहना दी है। शर्म से पानी पानी हो गया Khargosh. तब से उसको समझ में आया कि कभी भी घमंड नहीं करना चाहिए और हमेशा बिना रुके प्रयत्न जारी रखना चाहिए, जैसे कछुए ने किया और जीत गया। इसीलिए बच्चों कभी भी किसी का मजाक नहीं उड़ाना और कभी भी घमंड मत करना। लाइक share सब्सक्राइब करिए, bell icon को प्रेस करिए। कहानी सुनने के लिए धन्यवाद। अम्मू का इंतजार करिए, अम्मू जल्दी आएगी फिर कहानी सुनाने। तब तक अम्मू कहती है टाटा।